नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि BA परीक्षा में किसी भी प्रश्न के हेडिंग को बना बना कर कैसे लिखा जाता है। दोस्तों अगर आपको हेडिंग बनाने में कोई भी दिक्कत होता है या फिर आपको हेडिंग बनाने नहीं आता है तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रश्न का हेडिंग बना करके दिखाऊंगा और बताऊँगा कि किस तरीके से हेडिंग बनाया जाता है। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और प्रश्न का हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों मान लीजिए आप एग्जाम के अंदर बैठे हुए हैं और आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया है और आपके क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आ गया कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, स्रोतों एवं भूमिका को समझाइए, ये प्रश्न आ गया। अब दोस्तों आप इस प्रश्न का हेडिंग कैसे बनाएंगे, इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिए। आपको क्या करना है, आपको दो काम करना है। सबसे पहले आपको प्रश्न को पढ़ना है और पढ़ करके समझना है कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। उसके बाद दूसरा काम आपको ये करना है कि प्रश्न के अंदर कितने पॉइंट दिए हुए हैं उसको समझना है। तो दोस्तों प्रश्न कह रहा है कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, स्रोतों एवं भूमिका को समझाइए। यानी कि संविधान के बारे में पूछ रहा है कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, यानी कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ इसके बारे में पूछ रहा है। और जो संविधान सभा का निर्माण हुआ इसको क्या कह रहा है कि स्रोतों एवं भूमिका को समझाइए, यानी कि संविधान सभा का भूमिका पूछ रहा है और स्रोतों के आधार पर इसका भूमिका पूछ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसका हेडिंग कैसे लिखेंगे, उससे पहले दोस्तों प्रश्न के अंदर कौन कौन से पॉइंट्स है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपका पहला पॉइंट है दोस्तों संविधान। यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपका पहला पॉइंट है संविधान, उसके बाद दूसरा पॉइंट है दोस्तों आपका निर्माण, उसके बाद से दोस्तों तीसरा पॉइंट है आपका प्रकार, उसके बाद चौथा पॉइंट है दोस्तों आपका स्रोत और पांचवा पॉइंट है आपका भूमिका। यानी कि इस प्रश्न के अंदर पांच पॉइंट दिए हुए हैं। दोस्तों पॉइंट का मतलब क्या होता है उसको समझिए। पॉइंट का मतलब होता है कि जिसके बगैर आपका प्रश्न अधूरा रहता है उसी को हम पॉइंट बोलते हैं। जैसे अगर आप संविधान को इस प्रश्न से निकाल देंगे तो इस प्रश्न का कोई मायने नहीं रह जाएगा। उसी तरीके से अगर आप निर्माण को निकाल देंगे तो इस प्रश्न का कोई मायने नहीं रह जाएगा, उसी को हम लोग पॉइंट बोलते हैं। और हेडिंग के अंदर हम जो कुछ भी लिखते हैं उसी को हम पॉइंट बोलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, स्रोतों एवं भूमिका को समझाइए। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस प्रश्न का हेडिंग क्या लिखेंगे, तो मैं आपसे बार बार कहता हूँ कि किसी भी प्रश्न का पहला हेडिंग या तो आप परिचय लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का पहला जो हेडिंग होगा क्या होगा, पहला हेडिंग दोस्तों हम लोग का होगा भूमिका, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है, क्वेश्चन के अंदर भूमिका को समझाने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला हेडिंग लिखेंगे भूमिका। अब दोस्तों भूमिका के अंदर उत्तर में क्या लिखेंगे उसको भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहला हेडिंग हम लोग का हो गया भूमिका। अब दोस्तों भूमिका के अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, तो भूमिका के अंदर दोस्तों हम लोग संविधान की भूमिका लिखेंगे। ध्यान दीजिए यहाँ पे हम लोग संविधान की भूमिका लिखेंगे उत्तर के अंदर।
अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग का पहला हेडिंग हो गया। अब यहाँ पे हम लोग दूसरा हेडिंग लिखेंगे और दूसरे हेडिंग के अंदर क्या लिखेंगे, तो दूसरा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों हम लोग का संविधान सभा, यानी कि हम जो है संविधान सभा के बारे में यहाँ पे संविधान सभा का परिचय लिखेंगे। हम यहाँ पे परिचय नहीं लिखेंगे डायरेक्ट, जो हेडिंग हमारा होगा संविधान सभा होगा, हेडिंग हम संविधान सभा लिखेंगे, लेकिन उत्तर में उसके अंदर क्या लिखेंगे, उत्तर में उसके अंदर हम संविधान सभा के बारे में लिखेंगे। एक तरह से देखा जाए तो हम लोग क्या करेंगे, संविधान सभा का परिचय लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा संविधान सभा। यहाँ पे दूसरा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों हम लोग का संविधान सभा। अब दोस्तों संविधान सभा हमारा दूसरा हेडिंग हो गया। अब दूसरे हेडिंग के अंदर उत्तर में क्या लिखेंगे, तो दूसरे हेडिंग के अंदर उत्तर में हम लिखेंगे संविधान सभा का परिचय, यानी कि संविधान सभा क्या होता है, संविधान सभा किसे कहते हैं, इसके बारे में हम लोग दूसरे हेडिंग के अंदर लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरे पॉइंट के अंदर तीसरा हेडिंग लिखेंगे संविधान सभा के आवश्यक अंग। अपने मन से बना करके लिखेंगे यहाँ पे कि संविधान सभा के कौन कौन से आवश्यक अंग है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का तीसरा हेडिंग हो जाएगा संविधान सभा के संविधान सभा के संविधान सभा के आवश्यक अंग, यानी कि संविधान सभा के कौन-कौन से आवश्यक अंग हैं उसके बारे में हम लोग लिखेंगे। ये दोस्तों हो गया हम लोग का तीसरा हेडिंग। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे चौथा हेडिंग लिखेंगे, चौथा पॉइंट देंगे और चौथा हेडिंग लिखेंगे संविधान सभा का निर्माण, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है संविधान सभा का निर्माण, तो यहाँ पे चौथा हेडिंग हम लोग का हो जाएगा संविधान सभा का निर्माण। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे संविधान सभा का निर्माण, इस तरीके से हम बना के लिखेंगे संविधान सभा का संविधान सभा का निर्माण। अब दोस्तों संविधान सभा का निर्माण यहाँ पे चौथा हेडिंग हो गया। अब इसके अंदर क्या लिखेंगे हम लोग, तो इसके अंदर हम लोग लिखेंगे कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ। और उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे हम लोग पांचवा हेडिंग देंगे और पांचवें हेडिंग के अंदर क्या लिखेंगे, तो पांचवें हेडिंग के अंदर लिखेंगे संविधान सभा में निर्माण की प्रक्रिया। यानी कि पूछा गया है यहाँ पे कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, यानी कि जो संविधान सभा का निर्माण हुआ तो निर्माण किस प्रकार हुआ, प्रकार बताना है किस प्रकार हुआ। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का पांचवा जो पॉइंट होगा, पांचवा हेडिंग होगा कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि संविधान सभा की, संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया बना करके इस तरीके से लिखेंगे। ध्यान से देखिए इसको, इस तरीके से हम इसको बना के लिखेंगे संविधान सभा के, संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया, संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया यहाँ पे हो जाएगा हमारा पांचवा हेडिंग। यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया लिख लिया। अब इसके अंदर दोस्तों हम लोगों ने लिखेंगे कि संविधान सभा का जो निर्माण हुआ उसके निर्माण में कौन-कौन सी प्रक्रिया का यूज किया गया। और चौथा हेडिंग हमारा हो गया संविधान सभा का निर्माण, यानी कि संविधान सभा का निर्माण कितने दिन में हुआ, कितना समय लगा, क्या क्या करना पड़ा, उसके अंदर हम चौथे हेडिंग में लिखेंगे। और पांचवें हेडिंग के अंदर उत्तर में लिखेंगे कि संविधान सभा का जो निर्माण हुआ उसकी प्रक्रिया कैसी रही। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग छठा हेडिंग लिखेंगे और छठे हेडिंग के अंदर क्या लिखेंगे, तो छठा हेडिंग हो जाएगा हमारा संविधान सभा के निर्माण में महापुरुषों का योगदान, क्योंकि जो संविधान सभा का निर्माण हुआ उसके अंदर बहुत सारे लोगों का योगदान लगा होगा, इसी तरीके से नहीं लिखा गया होगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे संविधान सभा के निर्माण में महापुरुषों का योगदान। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे संविधान सभा के, संविधान सभा के, संविधान सभा के निर्माण में, संविधान सभा के निर्माण में महापुरुषों का योगदान। इस तरीके से हम इसको बना करके लिखेंगे कि संविधान सभा के निर्माण में महापुरुषों का योगदान, यानी कि किन किन महापुरुषों ने संविधान सभा के निर्माण में अपने योगदान दिया। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप चाहें तो पॉइंट देकर लिख सकते हैं इस हेडिंग के अंदर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में लिख सकते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में लिख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो जवाहरलाल नेहरू के बारे में लिख सकते हैं। यानी कि जिन जिन महापुरुषों ने संविधान सभा के निर्माण में अपने योगदान दिया है उन लोगों के बारे में आप यहाँ पे छठे हेडिंग के अंदर उत्तर में लिख सकते हैं। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे सातवां हेडिंग देंगे और सातवें हेडिंग के अंदर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का जो सातवां हेडिंग हो जाएगा, यहाँ पे हम इस प्रश्न का निष्कर्ष लिखेंगे। यानी कि यहाँ पे दोस्तों हम लोग का हो जाएगा निष्कर्ष, सातवें हेडिंग के अंदर हम निष्कर्ष लिख देंगे। और इस पूरे प्रश्न का जो हमारा संविधान सभा का प्रश्न है, इस पूरे प्रश्न का हम यहाँ पे सातवें हेडिंग के अंदर इसका निष्कर्ष के अंदर उत्तर लिख देंगे कि इस प्रश्न का क्या निष्कर्ष निकलता है। तो इस तरीके से दोस्तों प्रश्न क्या पूछा गया था पहले उसको समझ लीजिए। प्रश्न कहा गया था कि संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ, स्रोतों एवं भूमिका को समझाइए। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले प्रश्न में जब भूमिका पूछा गया है तो हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा भूमिका। उसके बाद दूसरा कहा गया संविधान सभा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग डायरेक्ट संविधान सभा का निर्माण किस प्रकार हुआ ये नहीं लिखेंगे, बना करके हम लोग लिखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे दूसरा हेडिंग हम लोग संविधान सभा। पहले हम लोग संविधान सभा के बारे में बताएंगे कि संविधान सभा क्या होता है, संविधान सभा किसे कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे तीसरा हेडिंग लिखेंगे और तीसरा हेडिंग बना करके लिखेंगे संविधान सभा के आवश्यक अंग, यानी कि संविधान सभा के कौन कौन से आवश्यक अंग है उसके बारे में लिखेंगे। और यहाँ पे दोस्तों हमारा चौथा हेडिंग क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे संविधान सभा का निर्माण, यानी कि संविधान सभा का निर्माण कितने दिन में किया गया, कितना समय लगा, इस तरीके से बना करके हम लोग चौथा हेडिंग लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे पांचवा हेडिंग हमारा क्या हो जाएगा, तो पांचवा हेडिंग हम लिखेंगे संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया, यानी कि जो संविधान सभा का निर्माण हुआ उसकी क्या क्या प्रक्रिया रही, कैसे कैसे बनाया गया, इसके बारे में हम लोग पांचवें हेडिंग के अंदर उत्तर में लिखेंगे। और यहाँ पे छठा हेडिंग बनाएंगे हम लोग संविधान सभा के निर्माण में महापुरुषों का योगदान, यानी कि संविधान सभा का जो निर्माण हुआ था उसके अंदर किन किन महापुरुषों ने अपना योगदान दिया था उसके बारे में लिखेंगे। और यहाँ पे दोस्तों जब हमारे माइंड में कोई हेडिंग नहीं आएगा, यानी कि इस प्रश्न का सभी हेडिंग लिख देंगे हम लोग, तो यहाँ पे लास्ट में हम लोग लिख देंगे इसका निष्कर्ष। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस प्रश्न का हेडिंग बना लेना है। और ये जो प्रश्न है दोस्तों आपका पॉलिटिकल साइंस का है। और दोस्तों एक कमेंट आया था कि सर पॉलिटिकल साइंस के अंदर हम हेडिंग कैसे लिखेंगे, इसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर हेडिंग कैसे बनाया जाता है इसके ऊपर मैं एक विस्तार से वीडियो बना दूंगा कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर हेडिंग बनाने के लिए कौन कौन से पॉइंट्स यूज किए जाते हैं। फिलहाल आप इस वीडियो को देखिए, इस वीडियो के अंदर मैंने पॉलिटिकल साइंस का ही हेडिंग दिया हुआ है। तो दोस्तों आज इस वीडियो को यहीं पे स्किप करता हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।